हेलो नमस्कार गाईज टेक मोटर्स यूटूब चलेंग का और एक न्यू वीडियो में आप लोगों का सुवाग आता है तो मैं उसे विन दू चलिए आज का जो होंडा हाइनेस सीवी 350 के ऊपर का जो फूल डिटेल्स रिविवीव है ये शुरुबत करते हैं इस वीडियो के सेयर करने मालों सो और ना देरी करते भी वीडियो को चलिए शुरुबत करते हैं तो पहले ही मैं बता दू 350 सी सेग्मेंट में सब्चे ज्यादा फिचर्स लोडेट टाइप का एक बाइक है ये तो जैसे कि शुरुबत करते हैं फॉन से देख सकते हैं पूरो राउंड ये लिए हाइनेट का तीम वेरियंट आता है जैसे कि आपको डिलख डिलखS प्रो एन्ड लख्स प्रो प्रों तो यह बाज़्िव मेरे सामने खड़ा एक डिलक्स प्रों का प्रोंगा एडिसेन है तो देख सकते हैं आपका क्रूंग का टच मिली जाएगा जैसे कि फॉन् जैसे कि इंडिकेटर ऑन करने से मिदिल का जो लाइट है यह जलने लगता है और जब इंडिकेटर को आप कर देते हैं तो जो बाहर का डी अर्ड यह जलने लगता है यह वह फीचर्स मुझे और दूसरा वाइक से थूड़ा बेटा लगता है जो की हाइनेस में ऐसे करके और दुसरे में पहले जैसे बोलाल से दूसरा एक से इसको अलग मनाता है जैसे कि इसका देखसके बूटल आपको होन्स मिलता है होन्स का बहुत है है और इसका पूरा जो降्ट भर भर rag पूरा एक्जोस्ट सिस्टेम क्रॉम का ही मिलने वाला है और यह पर आप इंजिन के ऊपर में कॉम का टाच देख सकते हो और होंडा का जो बैजिंग देख सकते हो तो इंजिन का बात करी रहे है तो इंजिन आपको मिलता है 348.36 CC का एयर कूल 4 स्टोक सिंगल सिलेंडर SI OBD2E20 while को सब्सक्राइब करने वाला fuel injector टाइप का इंजिन है और इस इंजिन का जो टॉर्क अप लोगो को काफिए अच्छा मिलने वाला है जो कि अपने आप में काफी अच्छा टॉर्क है और उसके साथ साथ इसका पावर 20.78 भब्येचपीका मिलने वाला है जोकि आप लोग क तो 5,500 rpm पर एचीव होने वाला है तो बेसिकली पावर वाइस इंजिन स्मूथनेस वाइस और दूसरा वाइकों से ये हाइनेस काफी स्मूथ और रिलाइबल और पावर को काफी क्विक अपको सादेन पीकप बगर भी अच्छा मिलता है बैसिकली ये तो एक क्लासिक सेगमेंट का बाइक होगे इसमें तो पावर का सादेन पीकप का ऐसा कुछ होता नहीं है तो फिर भी देख सकते हो और इस बाइक का जो टैंक देख रहे हो 50 लिटर का टैंक मिल लेवाला है टैंक में के उपर में आप लोगी 20 का लोगो और फ्यूल कैप का इंडिन देख सकते हो कॉम का फिनिस के साथ यहाप ग्रे कलर का स्टिकरिंग और होंडा पू कंपेटिबल लेदा रहे और स्प्लिट सीट में यह वाई कहता है और सीट हाइट 800 mm का मिलने वाला है तो सबी राइडर को एक कंपेटिबल हाइट मिलने वाला है जिससे कि आप लॉंग राइड वागर में काफी असानी हो और साइट पैनल में हाइनेस और सीवी 350 का लोगो करने का कोशिस कर रहा हूं जिससे कि आप लोगों को पूरा इस बाइक के प्रो एंड फॉंस पता चल जाए तो इस साइड में अब देख सकते हो कोई भी की वाला फिचर्स नहीं है इस साइड में डायरेट आप लोगो स्कूप बाल सिस्टेम है और पॉंट का देख सकते हो पर्ण का जो मरगाड है यह? पूम का टाच मिलने वाला है और इस भाइक में बैसिकली जो बुने हर सेक्षने टेयर काफी बढ़ा वाला ट एर अप लोह YO को मिलने वाला है फॉंट में 19-inch अप लोगो को आल्व गोमले बाला है और उसके सांत साथ 100 भी 90 काक ट्यू पिस्टोन दबल पिस्टोन कलिपर का यूज किया गया है जिससे कि ब्रेकिंग पर्फोनेंस काफी अच्छा है डूइल चरनल एवियस के साथ यह वाई का था है और यहां पर देख सकते अब लिखा हुआ भी है तो हंडेड़ वाई और और वाईंहं रटी वाइंटी थार प्रोफाल मिलने वाला है तो रॉइलेंट फिल्ट से भी यह त्यार जादा अप लोगों वाइट मिलने वाला है और उसी के साथ इस बाइक का पीछे का जो डिक्स अप लोगों को 240 mm का मिलने वाला है पीछे में सिंगल पिष्टन के लिपर का ही यूज किया गया है और डुएल चैनल एविस के साथ ये वाई काता है आप पीछे में टूइन हाइड्रोलिक स्प्रिंग लोडेट टाइप का सस्पेंशन यूज किया गया है तो सस्पेंशन का जो कॉंफेंशन मैं इस बाइक को खुद राइट किया हूँ राइट वाला एक्स्प्रियेंस रिब्लोग मेरा लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में तो डिस्क्रिप्शन चेक आउट कीजिए और देखिए ये बाइक पेसली बहुत कंफेटेबल है मैं 200 किलिमेटर्स बाइक को चला हूँ उ आपको भैलू फार मानी टाइप का ये बाइक लगने बला है और इसका जो आप देख सकते हूं कि ग्यार पोजिशन जो कि वान डाउन फॉर आप टाइप का पेटन का गियार है यह में कोई भी लेगनेस या फिर कोई भी अटकने जैसा पोपले में अप्लों को नहीं मिलने फीचर्स तो जो सेंटर स्टैंट काफी हेल्पफूल होता है इस तरफ का टूरिंग टाइप में तो ओपन टाइप चैंसर जिससे की लूप बगारत बहुत आज़ा आसाने से हो जाता है और पीछे में आप इसका जो साड़ी गार देख सकते हो फुट्रेस देख सकते हो इस और आपको पीचे का जो लाइट है बैसे कि लिए लीडी टाइप को अप लोगो टान लिए प्लीडार में बने वाला है तो इसके साथ है जो गांबर प्रेट इंस्टुरेशन का प्लेस और उसके साथ भी बाइक का जो इस टूमेंट क्लस्टर में आप लोगो काफी सरा पर आपको नॉर्मेल साइट की मिलने वाला है की में दिखसब तो की का स्टाइल तो इस साइट में की को इंसर्ट करने से यह डिजिटल प्लास अनालोग टाइप का डिस्प्लेय ओपर हो जाएगा जो कि यह पर आप लोगो स्पीडो मेटर मिलने वाले पर टान इंडिकेटर यापन नुट्राल इंट्रिकेशन फ्लप मिलने वाला है घडी जो कि आपको रियल टाइमिंग सो करने वाला है उसके तक फ्यूल इंट्रिकेशन ट्रीपो मेटर और गियर फोजिशन इंडिकेटर उसके साथ टिप एटिब भी मिले वाला है याँपर अपर आपको एक फीचर्समील आउने जो कि बाइक इको में चल रहा है तो ज्याधा फ्यूल इफीसेंस होता है याँपर अपर पर किंट्रिकेशन याब ट्रेक्शन कंतर ओफ याउन का इंट्रिकेशन है पर हाई बीम का इंट्रिकेशन या प्रपोई साइट इस्ट्रेंड जो स्लिपर प्राच होने के लेकर क्लाच काफी एजी एंट रिलाइगल है और एक ही इंटिगेटर स्विच में आपको हाई बीम लो बीम का फीचर और यहां पर चार बाटन से आपको डिस्प्ले को डॉगल कर सकते हूं जैसे कि देख सकते हूं वोल्टेज का इंटिकर्शन स्विच कर सकते हूं नीचे में अपर होन मिलने वाला है उसके नीचे में आपको इंटिकेटर मिलने वाला है जो कि प्लेस्मेंट इसका थोड़ा नीचे कर दिया गया है तो राइट साइट में एक ही स्विच में आप लोग को इंटिकेटर स्टार्ट एंड स्टॉप का वीडिएो में आगे आपको लोगों दिखाने वलाओ को सकते हैं और इसका मिरार का उपर विया का है तो यए उल् anticipation हुआ है और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक किजिए आपका कोई दोस्त हंडा का कोई बॉइक या हाई नहीं वगर कुछ भी लेने का आप सोच रहा है तो उसके साथ भी यह वीडियो आप डिफिनेटली स्यार कीजिए तो मिलते है इसका तो जैसे की देख सकते हो यह आइनेस का डिलक्स मोडल है डिलक्स मोडल का आप देख सकते हो यह पर टूरिंग किट इंस्टुरेशन किया गया जिसको आपको प्लियों मिलता है और इसी के साथ फोग लाइट बगरा सब कुछ अंडा का फुट का बीग्विन से ही आप पार्चस कर सकते हो सो फिर बात करते है इसका डिलक्स प्रो वेरियंट में डिलक्स प्रो वेरियंट देख सकते हो कुछ भी ज्यादा कुछ चेंच आप लोगो मिलने वाला तो नहीं है थोड़ा बहुती मतलब उनीज और इसकाइट थोड़ा डिफ्रेंस है उसी के साथ आपको और एक अंडा हैनेस का वेरियंट दिखाते हो जो की स्प्लीट सिंगल सीट वाला वेरियंट है तो आप लोग तो यह वाला वेरियंट बेसिकली सोलो केरियर है तो अदके हु Peach का सब्सक्राइब नहीं थो यहां पर आप इंस्टलेलेशन कर सकते हो तो यह वाला वेरियंट अपको कैसा लगा या फिर रहनेस का आ आप लेन रहना चाहते हों वह मुझे डिफिनेट लिंखली रंवतना और तो थो हाइनस का काफी सारा उसी की सबसे इसका जो जय सिर्ट हैया रैली कीट हो गया हुए टूरिंगा गया और सप्लीट का ऑली सिंगल सीड हो गया है अस तरह कापी शार अप लोको एकुम्मेंड मिलता है तो उसी हिसाब से थोड़ा बहुत प्राइस में डिफरेंस आप लोगों मिलने वाला है तो जैसे कि यह हाइनेस का डिलक्स प्रो का कॉम बला एडिसान है इसका प्राइस आज के टेट में जो तो टू लैक्स पर्टिन थाउजन एट हंडेट फिफ्टी शिक्स रूपिस एक्स रूम में आने वाला है और उसके सांसात इस बाइक का ऑन रोट प्राइस आने वाला है तो लैक्स प्राइस प्रो वारेंटी के साथ काफी सारा चीज़े एड़ करके प्राइस है तो आपको जिस हिसाब से बाइक चाहिए तो उसे हिसाब से अन्रोट प्राइस में आप डाउन होता रहता है तो और इसका जो अपनों को नॉर्मली डिलक्स प्रो वाला वेरियंट है इसमें अपनों एक्स रूम प्राइस टू लैक्स टूल थाउजन तू रूपिस पढ़ने वाला है और डिलक्स प्रो का अन्रोट प्राइस टूलेक्स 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 टूलेक् 350 हो गया और सामने अदेख सकते हैं आप सीवी 300 AF 300R सारा वाइकों का स्टोक यह पर तो आप हंडा विगुइंज मितनापूर नौर्थ में कोई कटा काली मंदिर के पास है सोरूं आ सकते हो और कोई भी हंडा का वाइक आप लोग पार्चास कानना है तो सोरूं का एड्रेस और आप लोगों कार्पोएट 181 kg का मिल लेवाला है और उसके साथ सीटाइट अप लोगों को चेक कराता हूँ अभी तो वाइक है निउट्रेल में अभी और लगाता है का सिल्फ ये आईएल कंडिशन का साउंड है और इंजिन का साउंड कोची सकरागा और इंजिन का साउंड का साउंड कर सकते हैं का साउंड कर साउंड कर दो वाइक हैं झाल झाल